बड़े जनाब, छुट्टी से कब आए?
घर वालों के साथ थोड़ा प्यार व्यार किया, आपस में बैठ के बहुत टाइम हो
और माँ जी का क्या हाल है घर पे?
माँ जी भी अब ठीक है, वैसे पहले तबीयत ज्यादा
चुका।
और आपकी बहन की शादी हो गई?
खराब थी, अब मैं हो क्या।
मेरा परिवार बहुत अच्छा है।
जवानों, जी जनाब।
जनाब
S D Rawat, तुमने छुट्टी की अर्जी लगाई हुई थी ना?
Yes sir. जी सर।
हेडक्वार्टर ने छुट्टी की अर्जी को मंजूर कर दिया है।
बधाई हो, बधाई
बधाई हो
बधाई हो, बधाई
हो।
बधाई हो।
हो भाई।
लेकिन
जी सर।
जी जनाब।
एस डी रावत, तुम्हें सिर्फ दस दिन की छुट्टी मिली है,
जी सर।
इसलिए टाइम से कैंप पर आ जाना।
Okay sir.
और योगी, शादी के लड्डू हमें भी खिला देना।
जी जनाब। जनाब बिल्कुल खिलाएंगे जनाब।
बिल्कुल। सर आप छुट्टियों में कभी घर नहीं जाते? तीन साल हो गए सर आपको। सर आपको अपने घर वालों की याद नहीं आती क्या?
अरे उन्हीं के लिए तो आज मैं सरहद पर हूँ।
मतलब?
मतलब कुछ नहीं, क्या करोगे जानकर, जिस काम के लिए आए हो ना उस काम पर ध्यान दो।
सर आप फिर से हर बार की तरह बात घुमा
बताओ ना सर।
बताओ जनाब, आज तो बताना पड़ेगा जनाब आप।
रहे हो। सर आप, हम जानना चाहते हैं सब आपके बारे में।
आज तो बताना पड़ेगा।
सुनो, इतना कह रहे हो तो बताता हूँ। ये बात आज से तीन साल पुरानी है।
ਪੱਥਰ ਦਿਲ ਨੂੰ ਰੱਬ ਮੰਨ ਕੇ ਮੈਂ ਹੈ ਇੰਨਾ ਪਿਆਰ ਕਰਾਂ, ਸੁਪਨੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਚੰਨਾ ਤੂੰ ਇੰਨਾ ਨਾ ਸੋਚ ਸਕੇ। ਤੂੰ ਹੀ ਮੇਰਾ ਸਭ ਕੁਛ, ਤੂੰ ਹੀ ਮੇਰੀ ਇੱਕ ਦੁਨੀਆ, ਪਰ ਤੈਨੂੰ ਤਾਂ ਸੱਜਣਾ ਬਸ ਦਰਦ ਹੀ ਦਰਦ ਦੀਏ ਮੇਰੇ ਨਾਲ।
पापा के फ़ोन सारी रात आते रहे और मैं नशे में इस कदर खो गया, फ़ोन की तरफ मेरा ध्यान ही नहीं गया। और सुबह जब मेरी आँख खुली तो पता चला पापा नहीं रहे। अगर मैं टाइम पर फ़ोन उठा लेता तो पापा की जान बच सकती थी।
भैया।
ये सब तुम्हारी वजह से हुआ है Tarun. अगर तू फोन उठा लेता ना तो ऐसा कुछ नहीं होता। अरे और कितना कुछ खोना पड़ेगा मैं तेरी वजह से। चला जा मेरी नजरों के सामने से, चला जा। अभी भी वक्त है Tarun, सुधर जा। तेरी इन अय्याशियों के चक्कर में हमने मम्मी पापा दोनों को तो खो दिया है। अब सुधर जा, कुछ अच्छा काम कर ले लाइफ में।
भैया मेरी एक बात समझ में नहीं आती, हमारे पास इतना पैसा है, इतने शहरों में हमारा बिजनेस है, इतना सब होने के बावजूद मैं नौकरी क्यों करूं, मैं कुछ काम क्यों करूं? और मेरी बात एक समझ में नहीं आती, इतना सब होने के बाद आप फौज में नौकरी क्यों करते हो?
ये नौकरी मैं पैसों के लिए नहीं करता। मुझे फ़ख्र है इस बात पे कि मैं भारतीय सेना का जवान हूँ। ये वर्दी हर किसी के तन पे नहीं होती। इस वर्दी को पाने के लिए लाखों लोग हर साल मेहनत करते हैं। पर तू ये बात कहाँ समझेगा। अपनी इस ज़िंदगी से बाहर निकल कर आना कभी बॉर्डर पर, तुम्हारे रोंगटे खड़े हो जाएंगे। पर चल कोई नहीं, वैसे मेरी ट्रेन का टाइम हो रहा है, मेरे को स्टेशन छोड़ा। और हाँ, मेरी बात पे ध्यान देना, संभल जा। चल अब।
भैया वो एक बार पेपरों पे साइन कर देते हैं।
किस चीज़ के पेपर हैं?
वो हमारी कंपनी एक शो को स्पॉन्सर कर रही है, इससे हमारी कंपनी को प्रॉफिट होगा। पेन ले लो।
ला पेन दे।
इतना सब होने के बाद तू ये सब कर रहा है, तेरी जिंदगी खराब हो जाएगी। अब तो सुधर जा।
तू होता कौन है ये सब कहने वाला? दोस्त है, दोस्त की तरह रह, मेरा बाप बनने की कोशिश मत कर।
क्या मैं तेरे बचपन का दोस्त हूँ।
क्या हो गया है? क्यों चिल्ला रहे हो?
ये लड़की यहाँ पे क्या कर रही है? मैंने तेरे को बोला था इसके साथ मत रह, ये ठीक नहीं है।
तेरा बहुत हो गया, चुप हो जा।
अच्छा एक काम करती हूँ, मैं यहाँ से चली जाती हूँ, बट मेरी वजह से अपनी दोस्ती मत खराब करो।
एक मिनट रुको, तुम कहीं नहीं जा रही हो।
जाने दे इसे, नहीं तुझे बर्बाद कर देगी।
बाहर में गया तू और बाहर में गई तेरी दोस्ती, निकल यहाँ से।
अच्छा सुनो, मैंने तुम्हें कुछ पेपर्स दिए थे, तुमने साइन कर लिए?
हाँ हो गए,
कहाँ रखे हैं?
अंदर रूम में।
ठीक है, thank you so much, तुमने मुझे मेरा शो स्पॉन्सर करा। और मैं जाती हूँ, ठीक है, गुड नाइट।
उठाओ इन्हें।
Tarun उठो।
कौन हो आप?
आपको दिया हुआ टाइम पूरा हुआ, अब आपको ये घर खाली करना पड़ेगा।
क्या बोल रहे हो आप? मेरी कुछ समझ में नहीं आ रहा है।
एक बार पेपर देख लो।
हिमांशी देख रहे हैं क्या बोल रहे हैं? मुझसे मेरा घर खाली करने के लिए बोल रहे हैं।
सही तो कह रहे हैं ये ये घर तुम्हारा था लेकिन अब मेरा है।
इन पेपरों के अनुसार आपकी सारी प्रॉपर्टी, सारा बिजनेस सब इनका है।
ऐसा कैसे हो सकता है?
इन पेपरों पे आप दोनों भाइयों के साइन भी हैं।
तुमने तो बोला था ये तुम्हारे स्पॉन्सर के पेपर है, तुम्हारे सो के।
यही तो शो है, तुमने अपना सब कुछ मेरे नाम पे कर दिया है।
हिमांशी, तुम मेरे साथ ऐसा कैसे कर सकती हो? तुम तो मुझसे प्यार करती हो ना।
मैं तुमसे नहीं, तुम्हारे पैसों से प्यार करती थी और तुम्हारा सब कुछ अब मेरा हो चुका है। तो यहाँ से आप दफा हो जाओ, वरना मैं पुलिस बुला लूंगी।
ਪੱਥਰ ਦਿਲ ਨੂੰ ਰੱਬ ਮੰਨ ਕੇ ਮੈਂ ਹਾਏ ਇੰਨਾ ਪਿਆਰ ਕਰਾਂ, ਸੁਪਨੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਚੰਨਾ ਤੂੰ ਇੰਨਾ ਨਾ ਸੋਚ ਸਕੇ। ਤੂੰ ਹੀ ਮੇਰਾ ਸਭ ਕੁਛ, ਤੂੰ ਹੀ ਮੇਰੀ।
अरे ओ बेवड़ा, अरे मरेगा क्या? Tarun, Tarun, Tarun
मेरा सर।
उठ गया? क्या हुआ? कैसी हालत बना रखी है तूने?
भाई तू सही कहता था, वो लड़की ठीक नहीं है, उसने मेरे साथ धोखा किया भाई।
क्या हुआ, पूरी बात बता।
भाई उस दिन जब तू चला गया उसके बाद,
मैंने पहले ही बोला था वो लड़की ठीक नहीं है, पर तूने मेरी सुनी कहाँ।
सॉरी भाई, और उस दिन के लिए भी सॉरी, मैंने तेरे पे हाथ छोड़ा। भैया का phone. Hello hello hello,
Hello,
आप कौन?
मैं हेडक्वार्टर से कर्नल बात कर रहा हूँ।
भैया कहाँ पे है मेरे?
मेजर कृष्ण एक मिशन पर गए थे और वहाँ से लापता हैं।
क्या?
हमारी सेना उन्हें ढूंढने में लगी हुई है। जैसे ही उनका कुछ पता चलता है हम आपको इत्तला करेंगे। जय हिंद।
ठीक है भाई, भैया किसी मिशन पे गए थे और भैया का कुछ पता नहीं चल रहा है, क्या करूं मैं अब?
भाई तू टेंशन मत ले, सब ठीक हो जाएगा। तेरे भैया ये चाहते थे कि तू आर्मी ज्वाइन करे, तू तैयारी कर।
हाँ तू सही कह रहा है, भैया भी यही चाहते थे कि मैं आर्मी में जाऊं और मुझे आर्मी ज्वाइन करनी पड़ेगी और पता करना पड़ेगा कि आखिर भैया के साथ हुआ क्या है।
मैं लड़ जाना, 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 मैं लड़ जाना। है लहू में एक चिंगारी, जिद से जुनू तक है जाना, हर कतरा बोल रहा। मैं लड़ जाना, मैं लड़ जाना, मैं लड़।
मैंने फ़ौज की इस हद तक तैयारी की, मैं आज फ़ौज में एक मेजर की पोस्ट पर हूँ। और हाँ, इतने दिनों से हम जिस मेजर Krishan yadav को ढूंढ रहे हैं ना, वो और कोई नहीं, मेरे ही बड़े भाई हैं।
क्या? जनाब जनाब, मुझे मेजर कृष्ण के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन मिली है। रफीक मोहम्मद ने उन्हें बंदी बना रखा है सरहद के उस पार।
क्या?
जी जनाब।
जवानों, वक्त आ गया है सरहद के उस पार जाने का, चलो।
जी सर।